आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। छत्तीसगढ़ जनरल नॉलेज, हम आज के इस वीडियो में 25 इंपॉर्टेंट जनरल नॉलेज को देखेंगे जो कि CG Vyapam द्वारा पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्न हैं। छत्तीसगढ़ सॉल्वेट पेपर हम आज के इस वीडियो में चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। इसमें से कई प्रश्न cg PSC द्वारा भी पूछा गया है, तो पीएससी एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे और cg vyapam द्वारा भी पूछा गया प्रश्न है। चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर शो हो चुका होगा और यह प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ में जनजाति विद्रोह एवं नेता सुमेलित है, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है यह पूछा हुआ है। और आप एक बार मैच करेंगे कि कैसे कैसे इसमें से जो दिया हुआ है ये कौन सा सही है, बाकी सभी गलत हैं। इनमें से एक ही ऑप्शन सही है, बाकी तीन ऑप्शन गलत हैं। तो इसका आंसर आपने कमेंट कर दिया होगा। एक नंबर का कौन सा ऑप्शन ए होगा कि बी होगा या सी या डी होगा, वो आप कमेंट करेंगे। चलते हैं, हम इसका आंसर आपको बता देते हैं। इसका आंसर है डी ऑप्शन, ये सही है। मुड़िया विद्रोह 1876 में हुआ था, जिसका नेतृत्व झाड़ा सिरहा द्वारा किया गया था। चलते हैं एक बार जनजाति विद्रोह को देखते हैं कि किस किन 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 ने नेतृत्व इसमें किया था। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो मुड़िया विद्रोह हुआ था वो 1876 में हुआ था और झाड़ा सिरहा ने इसका नेतृत्व किया था। जबकि हलबा विद्रोह 1774 ईस्वी में हुआ था, जिसका नेतृत्व अजमेर सिंह द्वारा किया गया था। इसके अलावा 1825 में हुआ था परलकोट विद्रोह, जिसका नेतृत्व गेंद सिंह द्वारा किया गया था। मिरिया विद्रोह और तारापुर विद्रोह 1842 में हुआ था, जिसमें मिरिया विद्रोह का नेतृत्व हिडवा माझी ने और तारापुर विद्रोह का नेतृत्व दलगंजन सिंह ने किया था। जबकि 1856 में लिंगागिरी विद्रोह, जिसका नेतृत्व धुरवाराव माड़िया द्वारा, और अठारह सौ उनसठ में कोई जनजाति द्वारा विद्रोह हुआ था, जो कि नांगुर दोरा द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। जबकि 1910 में भूमकाल विद्रोह हुआ था, जिसका नेतृत्व गुंडाधुर द्वारा किया गया था। तो ये तो हो गए। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर शो हो चुका है और ये प्रश्न है कि कुटुमसर गुफा का अन्वेषण किया था। ठीक है, प्रश्न क्या है? कुटुमसर गुफा का अन्वेषण किया था, ये दूसरा प्रश्न है। अगर आप इसका आंसर जा रहे हैं तो आप ए बी सी डी जो भी आंसर है वो आप कमेंट करेंगे। जैसे कि पहला ऑप्शन दिया हुआ है प्रोफेसर शंकर तिवारी, दूसरा में दिया हुआ है प्रोफेसर शंकरानंद तिवारी, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है प्रोफेसर सेवा शंकर तिवारी और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है प्रोफेसर रमाशंकर तिवारी। इसमें से सही आंसर क्या है तो चलते हैं, आपने इसका आंसर कमेंट कर दिए होंगे, हम आपको इसका आंसर बता देते हैं। इसका सही आंसर है पहला ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन? प्रोफेसर शंकर तिवारी। ये जो कुटुमसर गुफा है, दूसरा प्रश्न, ये है कांगेर घाटी में। ठीक है, कांगेर घाटी जो कि राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, कांगेर घाटी क्या है? एक राष्ट्रीय उद्यान है।
यहाँ पर है, इसकी खोज किया था प्रोफेसर शंकर तिवारी ने, वो भी उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में। अगर ज़्यादा और जानकारी रखें तो इसका जो निर्माण हुआ है इस गुफा का, इसका निर्माण जल द्वारा हुआ है, जिसमें चूने से, जैसे इस तरह से ये मान लेते हैं ये गुफा है और ये दीवार है, ये ज़मीन है, तो ये गुफा की खोज तो की है प्रोफेसर शंकर तिवारी ने अट्ठारह सौ उनसठ ईस्वी में, ठीक है। ये किस जिला में है? तो ये है बस्तर जिला में। ये जल से बना हुआ है और चूने से इस तरह से जो ऊपर से आए रहते हैं इसे स्टेलेगमाइट, और जो नीचे से इस तरह से बने हुए हैं उसे सिलेक्ट स्लेक्वाइट कहते हैं। यह भारत की सबसे बड़ी और विश्व की सातवीं गुफा है। तो इससे जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट को भी हमने देख लिया। अब देख लेते हैं, यहाँ पर यह प्रश्न आ चुका है कि छत, प्रथम छत्तीसगढ़ी कही देवे संदेश फिल्म के निदेशक कौन है? तो आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि ये जो तीसरा प्रश्न है यह छत्तीसगढ़ का पहला फिल्म है। इसका जो रिलीज हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक है, उन्नीस सौ पैंसठ में। और इसके जो निदेशक थे उसका क्या नाम था ये पूछा हुआ है इस प्रश्न में। तो इसके निदेशक का नाम था मनु नायक प्रथम। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न महानदी से जुड़ा हुआ प्रश्न है। कौन सा ऑप्शन से? महानदी से। इसमें कहा गया है कि महाभारत काल में महानदी का नाम क्या था। महानदी को अलग अलग नाम नामों के नाम से जाना जाता था, लेकिन महाभारत काल में क्या नाम था ये पूछा हुआ है। जब प्रीवियस ईयर पहले cg PSC का एग्जाम हो होता था तो पांच ऑप्शन होता था जो कि इसमें दिया हुआ है और ये cg PSC द्वारा ही पूछा गया प्रश्न है। इसका आंसर आपने कमेंट कर लिया होगा, इसका आंसर आपने कमेंट कर लिया होगा। चलते हैं इसका आंसर हम आपको बताते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर लिया हुआ है इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं इसका आंसर लिया गया है। तो चलते हैं किस काल में महानदी को किस नाम से जाना जाता था। तो महानदी का सबसे पहले उद्गम कहाँ हुआ है? तो इसका उद्गम हुआ है सिहावा पहाड़ी से। इसका मुहाना है जो बंगाल की खाड़ी है वो, ठीक है, बंगाल की खाड़ी इसका मुहाना है। इसकी लंबाई टोटल लंबाई टोटल लंबाई आठ सौ अंठावन किलोमीटर, लेकिन छत्तीसगढ़ में बहती है दो सौ छियासी किलोमीटर। छत्तीसगढ़ में छप्पन ये छप्पन दशमलव एक पाँच प्रतिशत प्रवाह क्षेत्र ये कवर करती है और ये एक प्रकार का अनुवर्ती प्रकार की नदी है, ठीक है, अनुवर्ती प्रकार की। तो कई सारे ये तथ्य बनते हैं। और ये धमतरी से उद्गम हुआ है, सिहावा पहाड़ी कहाँ है तो अब ये भी पूछ लिया जा सकता है, तो धमतरी में है ये, ये भी आप याद रखेंगे। ये छत्तीसगढ़ के ग्यारह जिलों में प्रवाहित होती है, ठीक है, छत्तीसगढ़ के ग्यारह जिलों में प्रवाहित होती है, ये भी प्रश्न बन सकते हैं। देखते हैं इनका प्राचीन नाम। तो महानदी को जो प्राचीन नाम है वो है कनक नंदिनी, कनक नंदिनी। जबकि इसे सतयुग में, सतयुग में कहा जाता था नीलोत्पला, द्वापर युग में कहा जाता था चित्रोत्पला, और द्वापर युग में चित्रोत्पला, वर्तमान में इसे महानदी कहा जाता है, महानंदा ऋषि के नाम पर रखा गया है। इसके अलावा ऋषि तुलिया, छत्तीसगढ़ की गंगा, छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा भी इसे कहा जाता है। तो ये सारे नाम हैं इनके। तो चलते हैं आगे। ये तो महानदी छत्तीसगढ़ की जो जीवन रेखा है वो भी कहा जाता है। तो कई तरीके से प्रश्न बनते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अब देख सकते हैं यहाँ पर हमने कुटुमसर गुफा, यहाँ पर कुटुमसर गुफा के बारे में आपको पिछले इधर ही हम, हमने आपको बताया और यहाँ पर एक बार फिर से आ चुका है कुटुमसर गुफा किस जिले में स्थित है। तो हमने तो आपको पहले ही बता दिया है कि कुटुमसर जो गुफा है वो किस जिले में स्थित है। तो किस जिले में स्थित है आप पहले ही जानते होंगे, हमने तो आंसर भी बता दिया है। तो इसका आंसर क्या आएगा, ये पांचवा प्रश्न है और इसका आंसर है बस्तर जिला, सी ऑप्शन इसका सही आंसर है। हमने कुटुमसर गुफा के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन भी किया है तो आपको जानकारी हो चुका होगा। अब आ चुके हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न जो है तिब्बती शरणार्थी से जुड़ा हुआ प्रश्न है और ये छठवां प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ में तिब्बती शरणार्थी कहाँ बसे हैं। तो छत्तीसगढ़ में तिब्बती शरणार्थी कहाँ बसे हैं, चार ऑप्शन दिया हुआ है, सामरी पाट, नारायणपुर, मेन पाट और बचेली। तो सामरी पाट कहाँ है, ये बल-, बलरामपुर में है, ठीक है। ये कहाँ है, बलरामपुर में। नारायणपुर खुद जिला है। बचेली कहाँ है, तो दंतेवाड़ा में है। मेन पार्ट कहाँ है, तो ये सरगुजा जिले में है। ये तो आपको खबर क्लियर हो गया होगा कि मेन पार्ट कहाँ है छठे प्रश्न का। तो इसका आंसर आपने लगा लिया होगा, कमेंट भी कर दिया होगा कि छठवें का ए आंसर होगा, बी आंसर होगा, कि सी होगा, कि डी होगा। तो चलते हैं इसका आंसर हमको बता दें, ये मेन पार्ट में है। छत्तीसगढ़ में तिब्बती शरणार्थियों को अट्ठारह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ पैंसठ में जब भारत चीन हुआ युद्ध हुआ था तब बसाया गया था। यहाँ से मान नदी का उद्गम भी है मेन पार्ट से, ठीक है, मेन पार्ट से मान नदी का उद्गम है, ये भी आप याद रखें। चलते हैं अगले प्रश्न पर कि इंदिरा गांधी सॉरी इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ में कौन सा संकाय नहीं है। इंदिरा जो विश्वविद्यालय है, इंदिरा कला खैरागढ़ विश्वविद्यालय छत्तीसगढ़ में, ये सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय है जिसकी स्थापना 14 अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था और इसकी स्थापना राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह द्वारा किया गया था। ये भी प्रश्न बन सकते हैं, राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह, ठीक है। एशिया का प्रथम और छत्तीसगढ़ का प्रथम विश्वविद्यालय माना जाता था। यहाँ पर जो संकाय है वो छः है, ठीक है। इसमें क्या है, तो इसमें संगीत है सबसे पहले, दूसरा में आ जाता है लोक संगीत है, तीसरा में आ जाता है कला, चौथा में आ जाता है दृश्य, दृश्य कला और पांचवा में आता है नृत्य कला। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन नहीं है ये हमें देखना है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन नहीं है, तो इसमें शिक्षण, ठीक है, शिक्षण संकाय नहीं है। अगला सातवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। इसमें पूछा हुआ है कि निम्नलिखित में से छत्तीसगढ़ प्रणय गीत कौन सा है। चार ऑप्शन जो है सोहर गीत, फाग गीत, ददरिया गीत, भोजली गीत। तो कौन सा प्रणय गीत नहीं है, सातवें प्रश्न का आंसर आप कमेंट करेंगे, आंसर आपको पता चल गया होगा। चलते हैं एक बार देखते हैं कि कौन सा गीत कौन सा समय गाया जाता है, फिर प्रणय गीत क्या होता है वो आप जान जाएंगे। सबसे पहले सोहर गीत के बारे में देखें तो सोहर गीत क्या है, संस्कार एक गीत है, ठीक है। बच्चे के जन्म के समय ये गीत गाया जाता है तो संस्कार गीत है सोहर गीत।
ददरिया गीत है प्रणय गीत, ठीक है, तो ददरिया इसका आंसर सही आंसर हो जाएगा। फाग गीत के बारे में आप जानते हैं, ऋतुओं पर आधारित है, सामान्यतः होली के अवसर पर फाग गीत गाए जाते हैं। भोजली एक जो है धर्म और पूजा का गीत है, भोजली के समय ये गाए जाते हैं। अगला आठवां प्रश्न यहाँ पर आ चुका है आपकी स्क्रीन पर, और ये प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ी उपन्यास दीना के अंजोर के लेखक कौन है? छत्तीसगढ़ी उपन्यास दीना के अंजोर के लेखक कौन है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी ऑप्शन शिवशंकर शुक्ल। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न क्या है? तो ये है सूरज धारा योजना का संबंध है। तो सूरज धारा योजना का संबंध किससे है? नौवां प्रश्न ये है। तो इसका संबंध किससे है ये भी यहाँ पर हम आंसर आपको बता दें। इससे पहले आप आंसर कमेंट करेंगे कि इसका आंसर क्या ऋण संबंधी है, बीज अदला बदली है, टीकाकरण है कि बीमा संबंधी। तो नौवें प्रश्न का अगर आप आंसर जा रहे हैं तो आप ए बी सी डी में कमेंट करेंगे। चलते हैं, इसका आंसर हम आपको बता देते हैं कि सूरज धारा योजना का संबंध किससे है। तो बता देते हैं इसका सही आंसर क्या है, बी ऑप्शन है, बीज अदली बदली का संबंध है सूरज धारा योजना का। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं और ये ऑप्शन क्या है? तो किसान शॉपिंग मॉल का निर्माण कहाँ कराया गया है? ठीक है, ये दसवां प्रश्न है और किसान शॉपिंग मॉल का स्थापना कहाँ कराया गया था ये प्रश्न है। अगर आप इसका आंसर जान रहे हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं कि या क्या जगदलपुर है, क्या bilaspur है, क्या राजनांदगांव है या raipur है या इनमें से कोई नहीं। अगर आपने इसका आंसर दसवें प्रश्न का आंसर कमेंट कर दिए हैं तो चलते हैं इस प्रश्न का आंसर हम यहाँ पर आपको बताते हैं। इसकी स्थापना की गई है राजनांदगांव में और यही इसका सही आंसर है, जबकि ये पहला है, ठीक है, प्रथम है, जबकि दूसरा स्थापित किया जाना है महासमुंद में, ठीक है, दूसरा स्थापित किया जाना है महासमुंद में। दोनों को आप याद रखें, पहला तो रहेगा ही याद और दूसरा भी हमें याद रहे। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि राजनांदगांव जिले का चितवा डोंगरी क्यों प्रसिद्ध है? ठीक है, ये ग्यारहवां प्रश्न है और राजनांदगांव जिले का जो चितवा डोंगरी पहाड़ी है, एक तरह से ये चितवा डोंगरी क्या है, पहाड़ी है, तो ये किस लिए प्रसिद्ध है ये पूछ लिया गया है इस प्रश्न में। तो इसका आंसर क्या होगा आप कमेंट करेंगे, क्या ए होगा कि बी होगा कि सी होगा कि डी होगा। तो राजनांदगांव का चितवा डोंगरी एक पहाड़ी है और पहाड़ी का ऑप्शन दिया नहीं है, तो यह है सी ऑप्शन, प्रागैतिहासिक कालिक शैल चित्र, सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। इसके बाद अगला आ चुके हैं हम बारहवें प्रश्न पर और ये प्रश्न है कि राम राज्य नाटक के रचनाकार कौन है? क्या प्रश्न है? राम राज्य नाटक के रचनाकार कौन है ये पूछा हुआ है और इसका सही आंसर क्या होगा आप कमेंट करेंगे। ठाकुर जगमोहन सिंह ऑप्शन दिया हुआ है पहले ऑप्शन में, दूसरे में दिया हुआ है श्रीकांत वर्मा, तीसरे में दिया हुआ है पंडित मलिक राम त्रिवेदी, चौथा में दिया हुआ है पुरुषोत्तम दास। तो इसका सही आंसर क्या है, इस प्रश्न का सही आंसर क्या है कमेंट आपने कर लिया होगा। चलते हैं हम आपको इसका आंसर बता देते हैं कि राम राज्य जो रचना है उनका जो रचनाकार है उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है सी ऑप्शन पंडित मलिक राम त्रिवेदी। ठीक है, इसके अलावा हम कुछ और रचनाओं के बारे में देख लेते हैं जो कि बार बार पूछे जाते हैं। जैसे कि राम राज लिखा हुआ है तो राम प्रताप अगर पूछ लिया जाए, राम प्रताप पूछ लिया जाए तो गोपाल मिश्र, इसका नाम क्या आता है? गोपाल मिश्र, इसको भी याद रखें। राम राज्य के नाटक के रचनाकार है पंडित मलिक राम त्रिवेदी, जबकि राम प्रताप के रचनाकार है गोपाल मिश्र। और अगर राम कथा पूछ लिया जाए तो क्या करेंगे? राम कथा, राम कथा के रचनाकार है कपिल कश्यप। तो बस इतना ही रखते हैं, ज़्यादा न लेते हुए दूसरे पर अगला प्रश्न पर आ चुके हैं आपके स्क्रीन पर। ये प्रश्न है और तेरहवां प्रश्न है आज का, मुरिया जनजाति में पुष कोलांग अर्थात पुष कलंगा नृत्य कौन करते हैं? क्या स्त्रियां करते हैं या पुरुष, या पुरुष एवं स्त्री या बच्चे, कौन नृत्य करते हैं? तो इसका सही आंसर ये एक पुरुष नृत्य है। ठीक है, पुरुष कोलांग मुरिया जनजाति द्वारा किया जाता है और पुरुषों द्वारा किया जाने वाला एक नृत्य है। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न क्या है? तो ये प्रश्न चौदहवां प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ में कथक नृत्य के विकास में किसका योगदान है? पहला दिया हुआ राजा कामसेन, दूसरा दिया हुआ राजा रत्नदेव, तीसरा दिया हुआ राजा चक्रधर और चौथा दिया हुआ राजा कमल नारायण सिंह। तो इसका सही आंसर क्या है वो आप कमेंट करेंगे। क्या इसका आंसर पहला ऑप्शन है या दूसरा ऑप्शन या तीसरा ऑप्शन या चौथा ऑप्शन? चलते हैं हम इसका आंसर आपको बता देते हैं। इसका आंसर है सी ऑप्शन राजा चक्रधर। राजा चक्रधर सी का सबसे ज़्यादा योगदान है कथक नृत्य में। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और यह प्रश्न क्या है? तो यह है कथक बनाने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है? ठीक है, कत्था बनाने वाली, हमने बोला थोड़ा सा बोलने में मिस्टेक हो गया था, उसके लिए सॉरी। चलते हैं, ये अगला प्रश्न है पंद्रहवां प्रश्न की, कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति कौन सी है, यह पूछा हुआ है। तो कत्था निकालने वाली बनाने वाली जनजाति है सी ऑप्शन खैरवार। सीधे आप याद रखेंगे खैरवार है, सी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न है सोलहवां प्रश्न है हालांकि, और ये प्रश्न क्या है? तो मेघनाथ पर्व से संबंधित छत्तीसगढ़ की कौन सी जनजाति है? मेघनाथ पर्व, ठीक है, मेघनाथ पर्व से संबंधित छत्तीसगढ़ की कौन सी जनजाति है ये पूछा हुआ है। ये अगला प्रश्न है। पहला ऑप्शन जो है बैगा, अबुझमाड़िया, गोड़, दोरला। तो कौन सा ऑप्शन इनमें से सही है? तो इसका सही आंसर हम आपको बता दें, इसका सही आंसर है गोड़, बी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये क्या प्रश्न है वो आपको दिख रहा है स्पष्ट रूप से। और ये अट्ठारहवां प्रश्न है कि कहाँ का मड़ई सर्वाधिक प्रसिद्ध है? तो कहाँ का मड़ई सर्वाधिक प्रसिद्ध है आप जानते होंगे, बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है कि कहाँ का मड़ई विश्व प्रसिद्ध है, तो विश्व प्रसिद्ध मड़ई होता है बी ऑप्शन नारायणपुर में, ठीक है, जिसे हम जिसे कहा जाता है मड़ई मेला, ठीक है, आप याद रखेंगे मड़ई मेला कहा जाता है नारायणपुर का जो होता है उसे मड़ई मेला। जबकि लोक मड़ई होता है, लोक मड़ई कहाँ होता है? लोक मड़ई होता है राजनांदगांव में। जबकि फाल्गुन मड़ई होता है, क्योंकि उटपुटांग वाले प्रश्न रहते हैं, फाल्गुन मड़ई होता है कोंडागांव में, ये और इम्पोर्टेंट है।
अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं और ये उन्नीसवां प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ की सबसे साक्षर जनजाति कौन सी है? ठीक है, छत्तीसगढ़ की सबसे साक्षर जनजाति कौन सी है? तो इसका सही आंसर है बी ऑप्शन उरांव। ठीक है, उरांव सबसे साक्षर जनजाति है, बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। बीसवां प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न क्या है तो देखते हैं। मांदरी नृत्य कौन करते हैं? मांदरी नृत्य कौन सी जनजाति द्वारा किया जाता है ये पूछा हुआ है। ये प्रश्न वही है, मांदरी नृत्य कौन सी जनजाति, जैसे कि मुड़िया ऑप्शन में दिया हुआ है, कमार दिया हुआ है, भरतरा दिया हुआ है, उरांव दिया हुआ है। तो इनमें से जो चारों ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है ये हमें यहाँ पर बता देना है। तो चलते हैं, इसका आंसर आपने आशा करते हैं कि आपने सेलेक्ट कर लिया होगा इस प्रश्न का। चलते हैं, इसका आंसर आप आपको बताते हैं। इसका सही आंसर है मांदरी जो नृत्य किया जाता है वो किया जाता है मुड़िया जनजाति द्वारा। ठीक है, ये ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला प्रश्न भी आ चुका है और ये इक्कीसवां प्रश्न है कि सरहुल नृत्य त्यौहार, सरहुल सरहुल त्यौहार भी है और सरहुल नृत्य भी है, कौन सी जनजाति द्वारा मनाया जाता है? जैसे उरांव, बैगा, कमार, बैगा। तो कौन सा ऑप्शन इनमें से इसका सही आंसर होगा वो आप कमेंट करेंगे। इक्कीसवें प्रश्न का A B C D answer आप कमेंट करें। चलते हैं, इस आपने कमेंट कर दिया होगा, इसका आंसर हम आपको बता देते हैं। इसका आंसर है पहला ऑप्शन उरांव। उरांव जनजाति का प्रमुख नृत्य होता है, प्रमुख त्यौहार होता है सरहुल त्यौहार। इक्कीस प्रश्न हो चुके हैं और यहाँ पर आपका आप स्क्रीन पर आ चुके हैं। अगला प्रश्न बाईसवां प्रश्न, ये प्रश्न है छत्तीसगढ़ की प्राचीन भाषा का नाम क्या है? ये छत्तीसगढ़ थोड़ा सा कर चुका है, ये छत्तीसगढ़ है। हल्बी है, कोसली है, अवधी है, महाकांतरी है। कौन सा ऑप्शन सही है इनमें से? तो इसका सही आंसर आपने कमेंट कर लिया होगा, इसका आंसर हम आपको बता दें। तो छत्तीसगढ़ की भाषा का प्राचीन नाम है कोसली। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये तेईसवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में कबीर पंथ के संस्थापक है। तो छत्तीसगढ़ में कबीर पंथ के संस्थापक हैं सी ऑप्शन चूड़ामणि साहब। तो चौबीस प्रश्न आपकी स्क्रीन पर शो हो चुके हैं और आज फिलहाल इतना ही प्रश्न रखते हैं। तेईस प्रश्न हमने हल किए, आपका कितना सही हुआ आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करेंगे। ये जो इन प्रश्न है ये cg PSC द्वारा पूछे गए प्रश्न हैं और आगामी cg police sub inspector भर्ती, CG police exam, CG Vyapam exam, CG PSC pre exam के लिए आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं।